दोस्तों स्वागत है मेरे यूटूब चैनल BBMW मेकेनिकल गुरू में दोस्तों आज की वीडियो में आप देखोगे हमने ड्रिलिंग करने के लिए एक बांक त्यार किया जिससे छोटे से छोटे पीस पे असानी से हम स्राख कर सकें यह हमने चार एंगल लिए हैं डेड़ डे कर लेनी है एंगल होंगी और इसको टैगिंग कर लेनी है अब इस पीस की भी हमने ऐसी टैगिंग कर लेनी है और इसको अच्छे से वैल्डिंग मार देना है दोनों साइड है पहले तो हमने रहे हैं पहले तो हमने इसमें होल कर लेने हैं चार और इसमें भी होल कर लेंगे हम इसमें हमने कट निकाल लेने हैं और दूसरे बाले में भी कट निकाल लेंगे यह देखिए हमारे कट निकल चुके हैं यह कट हमने गैस कटर से निकाल ले हैं और फिर आप हम इसकी एंगलो की सेटिंग करते हैं और इससे निशान लेके हम होल करेंगे इसमें द्यान से देख लिए हमने इसको ऐसे सेट करना है और फिर इसके बीच अला गैब एक्वल रखना है और निशान ले लेते हम और निशान लेने के बाद हमने इसमें धाई सूत का बर्मा मारना है ड्रिलिंग करनी है हमने धाई सूत की और फिर हमने इसमें चूड़ी डाल देनी है तीन सूत की हमने 500 का वॉल्ट लेना है जो कम से कम 10 इंची लंबा हो और उसके आगे से उसको अच्छे से ग्रेंड कर लेना है जैसावा तीन सूत के स्राथ में पूरा पूरा जाए उसके सामने एक सा तीन सूत का नट उसके उपर लगा लेना है और उपर लगा के इसको अच्छे से बैल्डिंग कर देना है कर देना है कर देना है यह हमारा 400 का नट है और इसको हमने बोल्ट के साथ बेल्डिंग कर देना है हमने दो इंची 300 की पती ली और उसमें ग्रंडर से इसकी लैनिंग डाल दी जिससे पकड़ मजबूस पन सके अब इनको अच्छे से बेल्डिंग कर लेंगे कर इस दो थाफ बेल्डिंग कि यह हमारी बांग कियार हो चुकी है अब हमें इसको चुला कर देखे लेगते हैं विसका नट्र सही काम कर रहा है अबस्क्राइब कि अधिछार कि झाल सवी अधिए अधिए झाल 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 दोस्तों मैं इस तरह की वीडियो डालता ही रहता हूँ जया आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो चैनल को प्लीज स्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे जोस्तों थैंक्स फोर वोग्चिं इस वीडियो आपको प्रेस करें